हालो एवरीवन वेलकम बैक टू माई यूटिप चैनल कैसे हैं आप सभी लोग आप सभी लोग अच्छे होंगे स्वस्त होंगे मस्त होंगे और अपनी लाइफ में अच्छा ही कर रहे होंगे आज की रीडिंग का जो टापिक है वो है कि लोगों के बीच आपकी च्छवी कैसी बनी वी है ठीक है लोग आपको कैसे देखते हैं लोगों की नजर में आपकी च्छवी कैसी है टाइमलेस रीडिंग रहेगी तो जब मिलेगी तब रज़ोनेट करेगी साथ ये जेंडर बेस रीडिंग नहीं है तो आप लड़के हैं लड़की हैं दुनों के साथ रजोनेट करेगी जर्णल कलिक्तेव रडिंग है ब्लीज उपन माइंड होके देखेगा जितना रजोन अप्लोड हो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास जाए और अगर आपको मुझसे परसनल रीडिंग लेनी है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं मैं इंश्चे के लोगों के बीच आपकी छवी कैसी है तो लोगों को सबसे पहसे पहसे तो यह चीज बड़ी इंट्रस्टिंग लगती है कि आप काफी ज़्यादा secretive type के person हो, mysterious type के person हो, आपना जो बाते बोलते हो, बोलते बोलते या तो चुप हो जाते हो, या proper तरीकी से नहीं बताते हो, अपने secret शेयर करना पसंद नहीं है, अपनी personal life को शेयर करना पसंद नहीं करते हो, और कहीं न कहीं अपनी professional और personal life को अलग-अलग ही रखते हो ऐसा मुझे लग रहा है तो लोग काफी जादा ना excited होते हैं काफी जादा interest लेते हैं आपकी personal life में especially क्योंकि आप जाधा तर ना अपनी personal life को discuss करना पसंद नहीं करते कि आपके निजी जीवन में क्या चल रहा है क्या हो रहा है और क्या issue आ रहे हैं कुछ भी आप discuss करना पसंद नहीं करते हैं लेकिन हाँ यह चीज़े हैं कि आपके face पे जरूर दिख जाता है कि आप परेशान हैं आपकी life अच्छी नहीं चल रही है कहीना कहीं आप अपनी life में na struggle face कर रहा है इमोशनल परसन हो बट आपना अपनी emotional side को hide करना पसंद करते हो अपनी emotional side को दिखाना पसंद नहीं करते हो क्योंकि लोग value नहीं करते हैं या फिर यह चीज़ है कि आप जल्दी से trust नहीं करते हो क्योंकि past में कभी आपने trust क्या हो जिसके वज़े से आपको धुका खाना पड़ा हो साथ ही यहां पे लोगों को ऐसा भी लगता है आपकी छवी ऐसी लगती है कि आप confused बहुत जादा रहते हो आप इस ट्रक बहुत जादा रहते हो आप बहुत जादा emotional person है बहुत जादा ही caring loving और family oriented person है तो आप अपने profession पर ढंक से ध्यान नहीं दे पाते हैं तो उन्हें ऐसा ही लगते है कि इस person को जरूरत है कि यह दोनों साइट जो होती है ना हमारी लाइफ की उनको balance करना सीखे personal और professional life को balance करना सीखे तो कहीं ना कहीं आप उन्हें जल्दी गुसा आ जाता है या आप बहुत जल्दी ना परेशान हो जाते हो आप दिखने में बहुत सुंदर हो आपका nature बहुत अच्छा है loving हो kind हो और बहुत जल्दी ना आप लोगों के साथ घुल मिल जाते हो यह भी चीज़े हैं आपके अंदर kindness बहुत है साथी थोड़ flirty nature भी हो सकता है किसी किसी कले मैं कह सकती हूँ और उससे भी जादा आप लोगों के साथ घुलना मिलना तो करते हैं लेकिन आप अपनी boundaries भी set करे रहते हैं कि उसके पार कोई नहीं आएगा वही चीज़ आ गई कि आप थोड़ा reserve रहना पसंद करते हो जब बात ना कुछ ऐ आती है कि कोई आपसे पूछ ले आपके घर खांदान के बारे में यह यह पूछ ले कि अच्छा ठीक है आपकी love life कैसी चल रही है तो आप एकदम से चुपोगे ना महां से side हट जाओगे आप बताना बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं या जैसे अगर आप सिंगल हैं इनकेस उन्होंने पूछ लिया क्या आप अभी relationship में हो तो उन चीजों को लेकिन आप थोड़ा reserve से हो जाते हो और महां से हट जाओगे साथ होने यह चीज बड़ी अच्छी लगती है या वह ऐसे ही आपको view करते हैं या उनके नजर में आपकी छवी ऐसे ही है कि आप काफी knowledgeable person है wisdom क को carry किये हैं काफी wisdom है आपके पास और एक power भी है मतलब अपने emotions को कैसे height करना है अपनी emotional side कितनी दिखानी है वो चीजों का control आप पर बहुत अच्छा है क्योंकि कोई-कोई इंसान जो होता है emotional person होता है और जब सामने को बाले को पता चल जाता है यह person emotional है तो उसको वैसे ही black प्लेट करना और अपना काम निकलवाना यह चीज़े करते हैं देखें बहुत से लोगों में होती है यह आदत कि अगर कोई व्यक्ति पता चल रहा है कि हाँ यह emotional person है यह इसको कैसे दबाया जा सकता है तो वो उस चीज़ का use करता है अपने फायदे के लिए इसी वज़ा से कहीं कहीं या तो आपके साथ पहले ऐसा हुआ है कि पास्ट में आपने किसी पर ट्रस्ट किया emotionally आपने किसी को friend माना और उस इंसान ने आपको धोका दिया या आपने किसी से अपने secret शेयर किया उस इंसान ने आपके secret को use किया अपने मतलब के लिए ठीक है कुछ भी हो सकता है तो वही चीज़ है जिसके वज़े से आप बहुत जादा secretive और mysterious टाइप के person बन गया है कईना के वही चीज़ों है और बी जादा उकसुख करती है आपके बारे में जानने के लिए कि इस व्यक्ति के बारे में जानना है इसने इतनी knowledge कैसे गेन की या यह क्या करता है अप आप काफी highly educated person होंगे और काफी rooted grounded person होंगे साथ ही यहां पर यह भी चीज़े हैं लोगों की नजर में कि आप एक ऐसे person है जो अपने tradition को काफी follow करता है religious type का person है और आप काफी कम बात करते हों वो चीज़े भी मैं कह सकते हूं साथ ही आपके अंदना एक strong power है आप एक psychic भी हो सकते हो healing modalities से जुड़े हो ऐसा हो सकता है बाकी आपको challenges लेना बहुत परसंद है अगर आपकी life में न कोई भी ऐसा इंसान है जो आपको challenge कर रहे हैं कि आप यह काम नहीं कर सकते तो आप वही काम करके दिखाते हैं यह वाली चीज़े भी हैं साथी आप argument वंगिना में परते हो सकता है इंजीनियरिंग किये हो ऐसा हो सकता है या फिर आप एक किसी तरीके के consultation वगिरा लेते हों healer हो सकते हो influencer हो सकते हो और यहां पर नेवी officer कि कुछ profession मुझे दिख रहे हैं वो मैंने आपको बता दी है साथी यहां पर लोगों को एक star like energy भी लगती है आपका और काफी positive है आप काफी जादा शांस सुभव के person होंगे आपको white color पहनना बहुत पसंद होगा ऐसा मुझे लग रहा है जादतर आप white color wear करते हो यह normally भी य हो सकता है और कहीना कहीना उन्हें असा लगता है कि आप काफी जादा mature person हो अपनी age से बढ़के बाते करते हो अपनी age से बढ़के ना आपको life में experience मिले हैं जैसे आपकी age काफी कम है लेकिन आपने दुनियादारी से इतने धोक्ये खाया है इतना जादा manipulation को जहला है कि अब आपना इतने mature हो चुके हैं कि हर situation से आपको deal करना handle करना आता है साथ ही आप emotional person है लेकिन आप रोना धोना नहीं मचाते हो आपना अंदर ही अंदर ना चीजों को लेते जाते हो मिलाब sensitive type के person हो अकर रोते भी हो तो अकेले में रोगे दुनिया के आगे नहीं रोने वाले हो यह चीजे है साथ ही आपके पास हमेशा दू चीजे रहते हैं मल्टी टास्कर हो सकते हो आप okay या फिर मैं कह सकती हूं कि आप न एक साथ कुछ दो चीजे कर रहे हो जिसकी वेचे से आप बहुत जबल करते हो तो आप में balance की कमी है यह चीज मैं कह सकते हूं साथ ही उन्हे argument करना आपका पसंद नहीं होगा किसी से भी आप वही चीज़े वो limited word में अपनी बात कहना जानते होंगे और आपका communication skill काफी strong होगा energetic person वो risk लेना पसंद है लेकिन वो चीजों में जो आपको excite करें, interest जगा है आप में उनी चीजों में, जबर्दस्ती जहां पर बहुत समुंद्र वगेरा हो beaches वगेरा आपको घूंडना बहुत पसंद हो ऐसा हो सकता है, या आप राजिस्थान वगेरा ऐसी साइट से हो सकते हैं जहां पर बहुत रितीली इसी जगह है, ओके, और आप यह कैसे person है एक बार अगर किसी ने दिल तोड़ दिया फिर दुबारा उस person के ताफ मुढ के ना देखो, बना फिर जाएं वो कितना भी मना ले, लेकिन आप नहीं मानने वाले हो, साथी आप बहुत reserve रहना पसंद करते हो आपके गिने चुने friends होंगे और नए लोगों के साथ आप जल्दी दोस्ती करना पसंद नहीं करते हो ये चीज़े भी आप कम बात करते हो क्योंकि तो कुछ लोगों को आप egoistic टाइप के person भी लगते हो, कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि ये इंसान कैसा घमंडी सा है ये तो बात ही नहीं करता है ये तो देखता ही नहीं हमारी तरफ या ये अपने में ही मगने रहता है वो वाली चीज़े भी हो सकती है कुछ लोग आप से जैलिस भी होते है क्योंकि आपकी ब्यूटी को देखके क्योंकि यहां पर मुझे ऐसा लग रहा है आपकी तरफ अट्राक्ट होते हैं आप जितने काम हैं शान पोर्सन है और सॉफ्ट स्पोकन है ठीक है तो वो चीज़ देखके न जो अपॉज़े जेंडर वाले लोग है वो बहुत जल्दी अट्राक्ट होते है बी से या जी से आपका नाम आता होगा ओके और देख लेते हैं लोगों की नजर में आपकी छबी कैसी है अच्छा आपको ना कॉम्पेटिशन में पार्ट लेना बड़ा पसंद होगा जैसे रीडिंग राइटिंग का शॉक हो गया या कुछ ना कुछ कोई और एक्टिविटी में अपको पार्ट लेने का शॉक हो सकता है जैसे चेस खेलना आपको बहुत पसंद हो या फिर ऐसा हो सकता है कि आप किसी तरीके के zurा कंसुल्टिशन वगया लेते हो तो उसमें कहीं कुछ ट्रॉफी वगया आपने जीती हो ऐसा हो सकता है या फिर मुझे ऐसा लग रहा है कुछ ना कुछ ऐसा जो आपको पसंद है लेकिन आप मैं वह नहीं कहूंगे कि नाज गाने वाली चीज़े इतना मुझे नहीं लग रही है तेक है ऐसी चीज़े जो knowledge से related हो जैसे competition वगेरा होते रहते हैं तो उनमें पाट लेना आपको पसंद होगा balance कर नहीं पाते हो लेकिन लोग चांते हैं कि आप balance करना सीखें उन्हें ऐसा लगते है थोड़े balance की जरुवत है आपको और हमेशा यह चीज़ उन्होंने notice की है कि आपके जो point of view होते हैं हमेशा और लोगों से अलगी रहे हैं आप कभी भी ना लोगों के कहें पर नहीं चल लगती है और कई नहीं अच्छी भी लगती है कि ऐसा होना भी चाहिए कि भाई तब तक मत बोलो जब देख ना लो सुनना लो ढंग से चीजों को तो वह वाली चीज़ोंने बड़ी अच्छी लगती है आप law field के student हो सकते हैं या आप बहुत honest रहना पसंद करते हैं आपको honesty loyalty यह चीज़े ज्यादा पसंद है और मुझे ऐसा लग रहा है कि आप ऐसे टाइप के person भी होंगे जो जल्दी से reaction नहीं देता है यहां पर गोई भी ऐसा card नहीं है जिसमें यह चीज़ दिख रही हो कि वह बहुत जादा speed में भाग रहा है बहुत गुस्ये वाला है वो चीज़े नहीं हैं बहुत calm शांत रहना पसंद करते होंगे जल्दी से ना आप stand लेना जल्दी से चीजों के लिए excited होना वह वाली च खुश रहता है अपनी company enjoy करता है ज्यादा किसी से बात नहीं करता है वह वाली चीजोंने ज्यादा लगती है में भी आपके workplace पे लोग होंगे एक दूसे के साथ gossip करते होंगे लेकिन हुनोंने हमेशा आपको ऐसे ही देखा है कि आप अपने में मगन हो ज्यादे किसी से ना यह वज़ा कि gossip या चिट्चाट में नहीं पढ़ते होंगे है अपके शिक्स ओव वांड्स मून काड़ आया है इसको आम दिखाने ही सकते हैं फॉर ओफ वांड्स किंग ओव वांड्स ओके बॉटम अफ डेका है मजीशन और टैन अफ पेंटिकल सो कुछ लोगों के लिए यहां पर यह आया है कि आपकी छवी लोगों की नजर में यह है कि कुछ लोगों को मैंने यह बताया था कि वह ज्यादा एक्साइटेड नहीं होते हैं बट इसके व जैसे जल्दी फ्रेंड्स बना लेना लोगों में छा जाना क्योंकि हमां स्टार की एनरजी आई थी तो आपकी स्टार लाइक परसनेल्टी है लोगों में जल्दी छा जाते हो लोगों से जल्दी कनेक्ट कर लेते हो ऐसा हो सकता है साथ ही आप में गुसा बहुत है आप बह पहले बताया था नो उसकी बिल्कुल opposite यह चीज़े आई है कि excited रहते हो इंट्रस्ट लेते हो नई नई चीजों में और कहीं न कहीं आपको जीतना पसंद है कहीं आपको रिस्क लेना पसंद है साथ ही लोगों को ऐसा लगता है लोगों की नजर में आपकी शबी आसी है कि बहुत अच्छे से अपनी responsibility निवाना जानते हैं आपको पता है कैसे काम करना है कैसे बात निकलवानी है कैसे अपने business को आगे बढ़ाना है वो चीज़े साथ हैं लोगों की नजर में आपकी शबी ऐसी भी है कि आप अपनी ममा के साथ बहुत जादा connected है अपनी mother से आप बह emotional person है तो जल्दी रोना भी आ जाता हो वो चीज़े हो सकती है बट जहां पे मुझे जो लग रहे हैं चीज़े कि आप में यह सबसी interesting होने लगता है कि आप ना ready रहते हो risk लेने के लिए आप ready रहते हो नई चीजों को सीखने के लिए आप ready रहते हो गलतिया करने के लिए क्य जहना गई उनको ऐसी भी लगता है कि आपकी life अच्छी है आप काफी blessed person है आदी आप काफी लगती है आपके पस किसी चीज की कमी नहीं है जैसे आपके पास प्यार भी है आपके पस काम भी है आपके पस finance भी है और आपके पास घर वगेरा सब जरुवत की चीज़े है तो जीज़े लगती है उन्हें उन्हें ऐसा लगता है कि भाई यह इंसाइन की ना life अच्छी है तो आप यादा ऐसा pretend करते है या उन्हें ऐसा लगता है कि आप काफी जादा blessed person है सो यह कैस मुझे यही दिख रहा है अगर मैं आपके बर्थ डेट की बात करू छे पंदा चॉबिस नौ अठारा सत्ताइस दो ग्यारा बीस और एक दस उन्हेस अठाइस यहां पे मुझे दिख रहा हैं चार तेरा इकत्तिस बाइस और यह पे यही मुझे भी दिख रहे हिए अगर मैं बंत की बात करो जन्विरी फर्वरी अपराइल जून सितमबर वेंबर अक्टुबर हैं यहीं मुझे पर्थमन दिख रहा है जो बर्थमन्द और बर्थ डे Cath네 ऑन बताई अग को राजुनेटर नहीं करती इसरी डिंग राजुनेटर करiyor की जैन की चीरी चाय उपें अब्र ₌ब 5-7 आवर साइन है औंअ और साइन भी या सारे ही मौच्युद municipalities इस specific zodiac sign नहीं बताऊंगी angel number आपको 2222 बहुत दिख रहा होगा या angel number 1111 आजकल आपको बहुत जादा ही दिख रहा होगा तो अगर आप चाहे तो google पे meaning देख सकते हैं साथ ही so yeah guys I hope reading अच्छी लगी हो resonate की हो की हो तो please like share comment कर देना channel को subscribe जरूर करना मुझे जरूर बताना reading कैसी लगी मैं मिलंगी next reading के साथ अब तक लिए बाई